नमोस्तु आचार्य जी, शोभालाल पांडे आपसे संग्रह कर रहे हैं। आचार्य जी, मैं जाति से पंडित ब्राह्मण हूँ और हमारे यहाँ जनेऊ का धारण क्यों करते हैं मैं जानता हूँ, लेकिन हमारे साथ साथ कुछ जन जैन भाई भी जनेऊ का धारण करते हैं। आचार्य जी, मैं आपसे यह जानना चाहता हूँ कि जो लोग जो जैन लोग जनेऊ का धारण करते हैं वह क्यों धारण करते हैं और जनेऊ धारण करने के क्या नियम हैं आप लोगों के यहाँ, कृपया मुझे विस्तार से बताएं। नमोस्तु आचार्य जी।
यज्ञोपवीत संस्कार जिसे अपन जनेऊ कहते हैं, यह jain dharm में भी संस्कारित किए जाते हैं। जो बालक आठ वर्ष का हो गया है, उस आठ वर्ष के बालक को भी यज्ञोपवीत संस्कार किए जाते हैं। आठ वर्ष के बाद वह स्वयं ही नियम को लेता है, व्रतों को धारण करता है। वो व्रत के प्रतीक स्वरूप में हमारे यहाँ पर जनेऊ धारण करते हैं। उसके आचरण जो हैं वो जैन कुल के अनुसार होना चाहिए। आठ वर्ष तक उसकी माँ जो है उसके व्रतों का पालन कराती है। अष्ट मूल गुण जो हैं, आठ मूल गुण जो हैं, पांच उदुम्बर और तीन मकार का जो त्याग है वो माँ उसका पालन कराती है। आठ वर्ष के बाद वह स्वयं ही देव शास्त्र गुरु के सानिध्य में संकल्प धारण करता है, मैं कभी भी तीन मकार मतलब मद्य, मधु और जो है मांस, इसको कभी ग्रहण नहीं करूँगा, और पांच उदम्बर जो अवक्ष फल हैं उनको ग्रहण नहीं करूँगा। इस उद्देश्य से वह आठ वर्ष का जो बालक है वो नियम को लेता है। और जब तक मेरा विवाह नहीं हो जाता है तब तक मैं पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा। यह ब्रह्मचर्य का भी नियम होता है। अपने ही भगवान, अपने ही गुरु और अपने ही शास्त्र को जो है वह मानता है और उनका ही दर्शन करता है, ऐसा भी वह संकल्प लेता है। वर्तमान में कर्नाटक और महाराष्ट्र में इसका बहुत अच्छा प्रचार प्रसार है। वहाँ पर एक बार में पाँच पाँच सौ हज़ार हज़ार बच्चों का मौजी बंधन होता है, अर्थात वहाँ पर संस्कार होता है। बच्चे का मुंडन भी होता है, जनेऊ भी पहनाते हैं, एक दिन वो भिक्षा लेने भी जाता है और नियम लेता है कि आज के बाद जो है मैं अभक्ष वस्तु का सेवन नहीं करूँगा, अपने ही देव शास्त्र गुरु पर श्रद्धान रखूँगा, जब तक विवाह नहीं होगा तब तक ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करूँगा। ऐसे नियमों को धारण करता है। मतलब हमारे यहाँ पर जो जनेऊ हैं या यज्ञोपवीत है वो आचरण का प्रतीक है, व्रत का प्रतीक है, इस उद्देश्य से लिया जाता है। और एक संस्कार होता है विवाहित होने पर।
जब विवाह होता है तो पुराना जनेऊ निकल जाता है और उसे एक जनेऊ पहनाया जाता है और वो नियम लेता है कि मैं स्वदार संतोष व्रत का नियम लेता हूँ, अर्थात अपनी पत्नी पर ही संतुष्ट होऊंगा, अन्य और किसी पर नहीं, अन्य किसी के प्रति मैं बुरे विचार और बुरे कार्य नहीं करूँगा, अर्थात मैं ब्रह्मचर्य अणुव्रत का पालन करूँगा। इस भाव को लेते हुए वह यज्ञोपवीत धारण करता है। यहाँ तक कि हमारे यहाँ पर वही यदि क्षुल्लक बन जाए, छुल्लिका क्षुल्लक बन जाए, तो वो क्षुल्लक भी जो है यज्ञोपवीत धारण करता है और अपने ब्रह्मचर्य प्रतिमा को धारण करते हुए यह भाव रखता है कि मैं जो है पूर्ण जो ग्यारह व्रत हैं मेरे, जो अणु ग्यारह प्रतिमाएं हैं, उनका पूर्ण रूप से मैं जो है स्वीकार करता हूँ, पालन करूँगा, ऐसा भाव रखते हुए। मतलब कहने का मतलब है यह जो व्रतों का प्रतीक है, हमारे रत्नत्रय का प्रतीक है, हमारे आचरण का प्रतीक है, jain dharm के प्रति श्रद्धा का प्रतीक है। मैं अपने जब तक पहना हूँ प्राण चले जाएं पर मेरा जो व्रत है वो खंडित ना हो, उसको मैं पूर्ण रूप से निभाऊंगा, इस उद्देश्य से यह इसको ग्रहण करता है। इसलिए वह जनेऊ को कभी भी अपमान नहीं होने देता है, जनेऊ को नाभि के ऊपर से रखता है और उसका सम्मान रखता है। उसका सम्मान मतलब अपने व्रतों का सम्मान है, उसका बहुमान है। इस प्रकार से वो जनेऊ का भी बहुत बड़ा आदर करता है। यही jain dharm में जनेऊ पहनने का जो है भाव रखा गया है। अन्य मत में जो है वो क्या है पता नहीं, लेकिन jain dharm में इसी उद्देश्य से व्रत और आचरण का प्रतीक स्वरूप में जनेऊ यज्ञोपवीत संस्कार होते हैं।
नमोस्तु आचार्य श्री। रत्नेश जैन इंदौर आपसे शंका कर रहे हैं, आचार्य श्री जिन कर्मों का आश्रव हुआ है तो उनका बंध तो स्वयं होता है, तो ये जो बंध तत्व का अलग से जैनागम में वर्णन आया है, क्या वह व्यर्थ नहीं है? कृपया आप मुझे बताएं। नमोस्तु आचार्य श्री।
jain dharm में जो भी कथन हैं वो सभी कथन सार्थक हैं, व्यर्थ कुछ भी नहीं है। भगवान महावीर स्वामी बहुत बड़े वैज्ञानिक, अर्थात जो कुछ भी कहा है बहुत युक्ति संगत कहा है। आश्रव भी सार्थक है और बंध भी सार्थक है, दोनों शब्द सार्थक हैं। देखिए, जब हम आश्रव करते हैं तो आश्रव के परिणाम अलग हैं और बंध के जो परिणाम हैं वो अलग हैं। दोनों के परिणामों को अलग ही समझना। जब अपन ने किसी वस्तु से राग किया तो वो हो गया आश्रव, और उस राग में टिके रहना, उस राग में तुम्हारी टिके रहना, जो टिके हो तुम, कितनी आसक्ति से जो राग कर रहे हो, उससे क्या हुआ, बंध होता है। बंध क्या है? यदि बंध ना हो तो जो आपने आश्रय किया है उसकी स्थिति और उसका अनुभाग बंद नहीं बन सकता। वह कब तक बंधा रहेगा कर्म, और वह जो है कितना फल देगा, ये काम आश्रय का नहीं है।
ये काम आश्रव का नहीं है। आश्रव ने तो एक, एक क्षण किया बस और वो गया, वो वाला तो चला गया। अब उसी को लेकर के जो वह जीव जो है राग कर रहा है या द्वेष कर रहा है या मोह कर रहा है, उसके परिणामों को लेकर टिका हुआ है, उससे जो आत्मा में कर्म बंधेगा, वह आत्मा में कर्म बंधेगा तो उसकी जो स्थिति कितनी कोड़ा कोड़ी सागर तक ये इसकी स्थिति बंधी रहेगी और फिर वो इतने वर्ष तक कैसा कैसा फल देगा, तो ये किसके कारण होगा? ये आश्रय से नहीं होगा, ये बंद डिसाइड करेगा कि इसको कब तक रखना है और कितना फल देना है। इसलिए बंद जो है व्यर्थ बिल्कुल भी नहीं है। ऑनलाइन सामान, सामान बुक करा लिया, ये आश्रय हो गया। अब वो सामान जब आए या जब तक नहीं आया तब तक उसके बारे में जो आसक्ति और टिकी हुई है वो बंद हो गया। उसी से ही उसका सामान का कब तक भोग करना है, कितना फल देना है, वो सारी की सारी आगामी काल की चीज़ें आप आएंगी। तो इस प्रकार से आश्रव भी जो है महत्वपूर्ण है और बंद भी महत्वपूर्ण है। तो बंद व्यर्थ नहीं है कि आश्रव हुआ तो बंद तो होना ही होना है। बंद तो होगा, लेकिन कब तक होगा और कितना फल देगा ये कौन सा डिसाइड करेगा? तो वो दूसरा जो परिणाम, जो आश्रव के बाद दूसरा परिणाम, उसी परिणाम में टिके रहना और कितने मंद से, मंदतर से या तीव्र से या तीव्रतर भावों से जो टिके हुए हो, वही से डिसाइड होगा स्थिति और अनुभाग का।
सभी को सादर जय जिनेंद्र। आप नित्य आगमधारा शंका समाधान पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से सुन रहे हैं और अपनी शंकाओं का आगम के अनुसार समाधान पा रहे हैं। और पूज्य गुरुदेव की छह डाला की पाठशाला भी आप aadinath Tv Channel के माध्यम से नित्य देख रहे हैं और घर बैठे स्वाध्याय कर रहे हैं। अगर आपको पाठशाला संबंधित कोई भी शंका आपके मन में उत्पन्न हो रही है तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर भेज सकते हैं और अन्य सभी शंकाएं हमें भेज सकते हैं और आपको उन शंकाओं का आगम के अनुसार समाधान प्राप्त होगा पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से और Aadinath Tv Channel के माध्यम से। आप इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक भी बन सकते हैं और पूरे देश में अपना नाम प्रसारित करा सकते हैं। अगर आप इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक बनना चाहते हैं तो हमें नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। एक महीने के लिए ग्यारह हज़ार रुपये की राशि के माध्यम से आप पुण्यार्जक बन सकते हैं और अपना नाम Aadinath Tv Channel के माध्यम से पूरे विश्व में प्रसारित कर सकते हैं। जय जिनेंद्र।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।